नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के लाल शांति भूषण तिर्की को राज्यपाल व सीएम ने दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री Hemant Soren ने छत्तीसगढ़ के बीजापुर में उग्रवादियों के साथ हुई मुठभेड़ में शहीद एक सौ अड़सठ बटालियन सीआरपीएफ के असिस्टेंट कमांडेंट शांति भूषण तिर्की के पार्थिव शरीर पर Ranchi में पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी और उनकी वीरता को नमन किया। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने शहीद के शोकाकुल परिजनों से मुलाकात कर ढांढस बढ़ाया। उन्होंने कहा कि शहीद के परिजनों की सहायता के लिए सरकार हमेशा खड़ी रहेगी। आपको बता दें कि शहीद का पार्थिव शरीर रविवार को Ranchi पहुंचा। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा कि देश की खातिर हमारा एक और वीर जवान शहीद हो गया। सीआरपीएफ के असिस्टेंट कमांडेंट शांति भूषण तिर्की की शहादत कभी व्यर्थ नहीं जाएगी। उग्रवादी जिस तरह कारनामा हरकत कर रहे हैं, उनका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। Jharkhand में फिर बारिश के संकेत। फरवरी का आधा महीना खत्म हो गया है, लेकिन ठंड का प्रकोप कम होने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं बीच बीच में बारिश ने भी और भी ज़्यादा ठंड बढ़ा दी है। हालांकि पिछले कुछ दिनों से राजधानी Ranchi में मौसम साफ है, लेकिन ठंड अभी भी जारी है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में न्यूनतम तापमान में गिरावट देखने को मिल सकती है, जिससे एक बार फिर ठंड बढ़ने के आसार हैं। मौसम विभाग का कहना है कि अगले सप्ताह से मौसम एक बार फिर करवट बदलेगा। 13 फरवरी से पश्चिमी विक्षोभ के Jharkhand में दस्तक देने की उम्मीद है, जिससे राज्य के कई इलाकों में बारिश की संभावना जताई जा रही है। जे टेट अब आजीवन मान्य रहेगा प्रमाण पत्र। Jharkhand की Hemant Soren सरकार द्वारा Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा जे टेट की संशोधित नियमावली के तहत सामान्य जाति के अभ्यर्थियों को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए प्रत्येक खंड में कम से कम 40% और कुल प्राप्तांक का कम से कम 60% अंक लाना अनिवार्य होगा। इसी तरह अन्य श्रेणियों के अभ्यर्थियों के लिए भी अंक निर्धारित किए गए हैं। जे टेट के प्रमाण पत्र की वैधता अब सात साल की जगह आजीवन रहेगी। यह व्यवस्था जे टेट 2013 और 2015 के प्रमाण पत्र पर भी लागू की जाएगी। सिमडेगा में छह साल की उम्र से ही बच्चे सीखेंगे हॉकी। हॉकी सिमडेगा की बैठक जिला कार्यालय में अध्यक्ष मनोज कोनबेगी की अध्यक्षता में हुई। इस बैठक में हॉकी को आगे बढ़ाने के लिए कई निर्णय लिए गए। आगामी 2028, 2032, 2036 के ओलंपिक में जिला के खिलाड़ी की भागीदारी ज़्यादा हो, इसके लिए गांव में छः वर्ष के उम्र से ही बच्चों को हॉकी के गुर सीखने का निर्णय लिया गया। संघ के प्रत्येक सदस्य अपने अपने गांव में आत्मनिर्भर हॉकी प्रशिक्षण केंद्र शुरू करने का निर्णय लिया, जहां छः वर्ष उम्र से बच्चों को हॉकी के गुर सिखाने का कार्य किया जाएगा। इस बैठक में बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले, इसके लिए जिला मुख्यालय से प्रत्येक दिन एक घंटा उनका ऑनलाइन पढ़ाई भी कराने का निर्णय लिया गया।
नक्सली मूवमेंट पर अलर्ट हुई गुमला पुलिस। छत्तीसगढ़ में सुरक्षा बलों पर नक्सली हमला और लोहरदगा जिला में पुलिस नक्सली मुठभेड़ के बाद गुमला जिला की पुलिस अलर्ट हो गई है। चूँकि गुमला जिला का जारी, रायडीह, डुमरी व चैनपुर प्रखंड छत्तीसगढ़ राज्य से सटता है। जब भी कोई बड़ी घटना नक्सली अंजाम देते हैं तो एक राज्य से दूसरे राज्य में सुरक्षा के लिए प्रवेश कर जाते हैं। इसमें गुमला जिला का जारी, रायडीह व डुमरी प्रखंड के जंगली रास्ते नक्सलियों के आवागमन के लिए रेड कॉरिडोर के रूप में जाना जाता है। इसलिए छत्तीसगढ़ में नक्सली हमला के बाद गुमला जिला की पुलिस ने Jharkhand व छत्तीसगढ़ राज्य के सीमावर्ती इलाके में सर्च ऑपरेशन, वहां जांच व पुलिस की गश्ती बढ़ा दी है। बेतला नेशनल पार्क में हिरन का शिकार, दो आरोपी गिरफ्तार। पलामू टाइगर रिजर्व के बेतला नेशनल पार्क में वयस्क हिरन का शिकार हुआ है। शिकारियों ने मांस को बेचकर हिरन के सिर और खाल को ठिकाने लगाने का प्रयास किया, लेकिन इसकी भनक विभागीय पदाधिकारियों को मिल गई। इस मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। वहीं हिरन के सिर और खाल को वन विभाग की टीम ने बरामद किया। पलामू टाइगर रिजर्व के बेतला नेशनल पार्क में हिरन के शिकार की खबर मिलते ही वन विभाग के अधिकारियों ने आनन फानन में रेंजर प्रेम प्रसाद के नेतृत्व में छापेमारी टीम का गठन किया। लिव इन रिलेशन में रहने वाले सौ जोड़ों का खूंटी में सामूहिक विवाह। खूंटी जिला प्रशासन और निमित्त संस्था के सहयोग से रविवार को बिरसा कॉलेज फुटबॉल स्टेडियम परिसर में लिव इन रिलेशन में रहने वाले सौ जोड़ों का सामूहिक विवाह किया गया। पहान और पुजारियों द्वारा पारंपरिक तरीके से विवाह संपन्न कराकर लिव इन रिलेशन में रहने वाले को सामाजिक मान्यता दिलाया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सत्य प्रकाश ने नवविवाहित जोड़ों को आशीर्वाद और शुभकामनाएं दी। नक्सलियों के खिलाफ लगातार पांचवें दिन अभियान जारी। लोहरदगा जिला में पुलिस द्वारा नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान लगातार पांचवें दिन से जारी है। जंगली इलाके में चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की तैनाती करते हुए नक्सलियों के खिलाफ छापेमारी अभियान चलाया जा रहा है। बता दें कि नक्सलियों द्वारा बिछाए गए आईडी ब्लास्ट की चपेट में आने से तीन जवान घायल भी हुए हैं। रविवार को केकरांग से लेकर बुलबुल तक चप्पे चप्पे पर पुलिस बल की तैनाती की गई थी। मलेशिया में फंसे मजदूरों ने लगाई वतन वापसी की गुहार। अफ्रीकी देश माली में फंसे Jharkhand के 33 मजदूरों में 20 मजदूर अभी भी वतन नहीं लौटे हैं। वहीं दूसरी ओर मलेशिया में गिरिडीह के बगोदर के चार मजदूरों समेत Jharkhand के विभिन्न जिलों के 30 मजदूर फंसे हुए हैं। इन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी समस्याओं को साझा करते हुए भारत सरकार व Jharkhand सरकार से वतन वापसी की गुहार लगाई है। मजदूरों ने कहा है कि कंपनी ने चार माह की मजदूरी का भुगतान नहीं किया, इससे उनके समक्ष खाने पीने की समस्या हो गई है। इनकी वीजा की अवधि भी खत्म हो गई है।
Jharkhand में कोरोना के 180 नए केस मिले हैं, जबकि दो सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 1870 है। भारत में इकतीस हज़ार पाँच सौ छत्तीस नए केस मिले, जबकि अट्ठासी हज़ार दो सौ बानवे मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख छिहत्तर हज़ार आठ सौ चौंतीस है। लालू यादव ने कहा, भोजपुरी समाज किसी से डरता नहीं। Jharkhand में भाषा विवाद को लेकर चल आ रही बयानबाजी में राजद प्रमुख लालू प्रसाद भी कूद पड़े हैं। उन्होंने भोजपुरी, मगही और अंगिका के खिलाफ आग उगल रहे राज्य सरकार के मंत्री जगरनाथ महतो को आड़े हाथे लिया है। चारा घोटाले से जुड़े मुकदमे को लेकर रविवार को यहां आए लालू प्रसाद ने अपने करीबी नेताओं से इस बारे में फीडबैक लिया। जब वे मीडिया से मुखातिब हुए तो इस संबंध में पूछने पर कहा कि भोजपुरी समाज किसी से डरता नहीं है। जो मंत्री इसका विरोध कर रहे हैं उसका विरोध गलत है, हम उनका विरोध करेंगे। लालू प्रसाद द्वारा इस मुद्दे पर खुलकर साथ देने से भाषा विवाद में नया मोड़ आ गया है। सरकारी शिक्षकों के लिए Hemant सरकार की बड़ी पहल। Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण में वर्तमान में भले ही अध्यक्ष एवं सदस्य न होने से यहां सुनवाई एक माह से ठप हो, लेकिन राज्य सरकार न्यायाधिकरण को सशक्त करने के लिए अधिनियम में बदलाव करने की तैयारी कर रही है। इसके तहत अब सरकारी शिक्षकों को भी न्यायीकरण के दायरे में लाने की कवायद की जा रही है। अब न केवल निजी स्कूलों के शिक्षक बल्कि सरकारी स्कूलों के शिक्षक भी अपनी शिकायतें Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण में रख सकेंगे। गृह जिलों में शिक्षकों का नहीं हो सकेगा ट्रांसफर। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के पुरुष शिक्षकों का गृह जिले में तबादला नहीं हो सकेगा। मतलब यह है कि राज्य सरकार दूसरे जिलों में कार्यरत शिक्षकों को अपने गृह जिलों में आने का अवसर नहीं देने जा रही। यह मौका केवल सरकारी सेवा वाले पति पत्नी, महिला, दिव्यांग और असाध्य रोग से पीड़ित शिक्षकों को ही मिल सकेगा। यह प्रावधान शिक्षक स्थानांतरण की संशोधित नियमावली में किया गया है। नियमावली को विधि विभाग की मंजूरी के बाद कार्मिक विभाग की सहमति के लिए भेजा गया है। कार्मिक विभाग से आने के बाद उसे कैबिनेट भेजा जाएगा। सेवानिवृत्त शिक्षकों से शिक्षा मंत्री की अपील, स्कूलों में देते रहे सेवा। Jharkhand के सेवानिवृत्त शिक्षकों से राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अपील की है कि सेवानिवृत्ति के बाद भी वे बच्चों को निःशुल्क शिक्षा दे। रिटायर करने के बाद उन्हें पेंशन मिलती है, ऐसे में वे स्कूलों में बच्चों को पढ़ा सकते हैं। वे जिस स्कूल से सेवानिवृत्त हुए हैं वहां पढ़ाना चाहते हैं तो वहीं पढ़ा सकते हैं। वहीं अगर वे राज्य के किसी दूसरी जगह जाते हैं तो वहां के स्कूलों में जाकर बच्चों को पढ़ा सकते हैं। इससे सेवानिवृत्ति के बाद भी वे व्यस्त रहेंगे और उनके अनुभवों का लाभ राज्य के बच्चों को मिल सकेगा।
ओबीसी मोर्चा का आंदोलन 16 से शुरू होगा। राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा के प्रदेश कमेटी की बैठक रविवार को हरमू स्थित सागर कुंज में हुई। इस बैठक में सदस्यों ने पंचायत चुनाव में ओबीसी का आरक्षण यथावत रखने के लिए Jharkhand सरकार से शीघ्र न्यायालय में इंटीरियर रिपोर्ट पेश करने की मांग की। साथ ही सरकारी सेवा में ओबीसी का आरक्षण 14 प्रतिशत से बढ़ाकर 50 प्रतिशत करने का वादा पूरा करने की बात कही। मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश गुप्ता ने कहा कि सरकार इस विषय को गंभीरता से नहीं लेती है तो राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा आंदोलन करेगा, जिसकी रूपरेखा बैठक में तय की गई। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान संघर्ष समिति Jharkhand की बाइक रैली निकली। क्षेत्रीय भाषा में भोजपुरी, मगही और अंगिका भाषा को शामिल करने के विरोध में उन्नीस सौ बत्तीस खतियान संघर्ष समिति Jharkhand द्वारा रविवार को बाइक रैली निकाली गई। रैली अनगढ़ा से शुरू होकर टाटी सिलवे तक गई। संयोजक आतिश कुमार महतो के नेतृत्व में तीन दिनी आंदोलन की शुरुआत अनगढ़ा में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर की गई। रैली में शामिल लोग सरकार विरोधी नारे लगाते हुए इन भाषाओं को हटाने की मांग कर रहे थे। Jharkhand में भाषाई अतिक्रमण एवं उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर तीन दिनी आंदोलन किया जा रहा है। हजारीबाग में फिर बवाल। Jharkhand के हजारीबाग जिले के बरही में फिर बवाल मचा है। असामाजिक तत्वों ने धार्मिक स्थल को क्षतिग्रस्त कर दिया। इससे आक्रोशित लोगों ने ओल्ड जीटी रोड को जाम कर जमकर बवाल काटा। हालाँकि पूर्व विधायक मनोज यादव के हस्तक्षेप पर प्रशासन के आश्वासन के बाद लोग शांत हुए। जिले के डीसी आदित्य कुमार आनंद और एसपी मनोज रतन चौथे ने बरही पहुंचकर फ्लैग मार्च निकाला। हजारीबाग के बरही में बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। Jharkhand से बढ़िया था बिहार वित्त मंत्री। Jharkhand के वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि बिहार ही बढ़िया था। Jharkhand बनने के बाद शुरू से ही राज्य और जनता के हित में काम नहीं हुआ। मंत्री रामेश्वर उरांव ने पलामू दौरे पर आयोजित एक कार्यक्रम में यह बात कही। उन्होंने जोर देकर कहा कि Jharkhand में शुरू से जो होना चाहिए था वह काम नहीं हुआ। मंत्री का कहना है कि वे इसके कारण में जाना नहीं चाहते, परंतु बिहार इससे बढ़िया था। खाद्य आपूर्ति मंत्री ने दावा किया है कि बिहार में सरकार भी बढ़िया होती थी और काम भी बढ़िया होता था। Jharkhand के सबसे बड़े चारा घोटाले में फैसला 15 फरवरी को। Jharkhand के सबसे बड़े चारा घोटाला मामले में सीबीआई की विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने 15 फरवरी को फैसला की तिथि निर्धारित किया है। इस मामले में बिहार के पूर्व सीएम व राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद समेत निन्यानवे आरोपी हैं। इस सिलसिले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद 13 फरवरी को Ranchi पहुँचे। Ranchi एयरपोर्ट पर राजद समर्थकों ने उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि डोरंडा कोषागार से जुड़े चारा घोटाले में एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन पाँच करोड़ की अवैध निकासी की गई थी।
जेपीएससी ने शुरू की संशोधित रिजल्ट जारी करने की प्रक्रिया। जेपीएससी द्वारा सातवीं, आठवीं, नौवीं व दसवीं सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित रिजल्ट जारी होने पर आरक्षित कोटा खासकर एससी, एसटी व ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी घट सकते हैं, जबकि बीसी वन, बीसी टू और अनारक्षित कोटे के अभ्यर्थी की संख्या बढ़ना तय है। कुल सफल अभ्यर्थियों में लगभग 811 अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ जाएगी, यानी मुख्य परीक्षा के लिए कुल पीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की संख्या अड़तालीस सौ तिरासी हो जाएगी। Jharkhand में मार्च, अप्रैल व मई में होगा पंचायत चुनाव। राज्य निर्वाचन आयोग ने Jharkhand में पंचायत चुनाव कराने के लिए प्रस्ताव तैयार कर सरकार को भेज दिया है। आयोग ने मार्च, अप्रैल और मई में तिथियों का निर्धारण कर चुनाव कराने का प्रस्ताव दिया। कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ओबीसी आरक्षण पर निर्णय कर राज्य सरकार चुनाव की तिथियां निर्धारित करे। राज्य सरकार द्वारा चुनाव की तिथि तय कर प्रस्ताव आयोग को लौटाया जाएगा। उसके बाद राज्यपाल की अनुमति लेकर आयोग द्वारा चुनाव की सूचना जारी की जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.